हेलो बच्चों, नमस्कार सभी को, स्वागत है आप सभी का science and fun पर, जहां टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो बच्चों आज हम शुरू करने वाले हैं Quadratic Equations चैप्टर, और अभी हाल ही में हम लोगों ने पॉलिनॉमियल्स चैप्टर ख़त्म किया, तो उसके साथ ये चैप्टर करने से चीज़ें और अच्छे से क्लियर हो जाती हैं, क्योंकि अगर आपने ध्यान से पॉलिनॉमियल चैप्टर पढ़ा हो तो आपने देखा होगा कि हमने वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल के बारे में ही पढ़ाई की, और क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल के जैसा ही होता है Quadratic Equations, लगभग सेम है, बिल्कुल आप तो मतलब नॉट एग्जैक्टली सेम, लेकिन लगभग चीज़ें सेम है। वो पॉलिनॉमियल है, ये इक्वेशन है, इक्वल्स टू का साइन आ जाता है, factorisation, splitting the middle term almost same है। तो इसलिए एक ही फ्लो में इस चैप्टर को किया जाना चाहिए, मेरा मानना तो ऐसा ही है। तो इसलिए आज हम लेकर आए हैं आपके लिए Quadratic Equations चैप्टर, ठीक है ना। ये चैप्टर मैं दो फेज में ख़त्म करूंगा। पहला सारे के सारे बेसिक्स, आज हम सारे के सारे मेथड्स पढ़ लेंगे, बेसिक्स पढ़ लेंगे और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस कर लेंगे। और अगली क्लास में हम पढ़ेंगे सिर्फ और सिर्फ वर्ड प्रॉब्लम्स और मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन, मतलब सारे के सारे अच्छे क्वेश्चन जिसके अंदर वर्ड प्रॉब्लम भी होगी और कुछ वर्ड प्रॉब्लम के अलावा भी होगा, ठीक है ना। तो दो लेक्चर्स के अंदर हम इसको फिनिश करने वाले हैं। तो this is lecture number one, <coughs> sorry. तो शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन होता क्या है, ठीक है ना। देखो क्वाड्रेटिक ऑब्वियस सी बात है, बेसिक फॉर्म जो होती है इसकी, जो इसकी बेसिक फॉर्म होती है वो होती है प्यारे बच्चों a x square plus b x plus c. ये क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल था, इक्वेशन बनाना है तो इक्वल्स टू जीरो। देखो इक्वेशन क्या होती है, जहां पर एल एच एस और आर एच एस दोनों होता है, ठीक है ना। तो ये आ गया a x square plus b x plus c. कुछ एग्जाम्पल देते हैं आपको, जैसे थ्री एक्स स्क्वायर। चलो इससे पहले एक बात और कर लेते हैं, क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल की पहचान क्या होती है कि भैया जो इसकी डिग्री होती है वो होती है टू। इसकी जो डिग्री होती है वो कितनी होती है बेटा, टू, ठीक है ना। अब एग्जाम्पल के तौर पर three x square plus five x minus six equals to zero, तो क्या ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है? आंसर इज यस, क्योंकि यहां पर डिग्री आपको क्या दिख रही है, two. Three x square minus five x equals to zero, क्या ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है? यस, ये भी एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, क्योंकि इसके अंदर सिक्स, मतलब क्वाड्रेटिक का मतलब सिर्फ क्या होता है भैया, एक्स स्क्वायर होना जरूरी है। क्या ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है? यस, ये भी एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। क्या सिर्फ ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है? यस, ये भी एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। बट अगर मैं बोलूं five x minus six equals to zero, तो ये is not a Quadratic equation. यानी क्वाड्रेटिक इक्वेशन होने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है एक्स स्क्वायर, यानी जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है वो कभी भी जीरो नहीं आना चाहिए। यहां पर कंडीशन क्या है प्यारे बच्चों, where a is not equals to zero. B zero हो सकता है, देखो यहां पर ए कितना है बेटा, तीन है, बी कितना है, पांच है, सी कितना है, माइनस सिक्स। ए कितना है, तीन, बी कितना है, माइनस पांच, सी कितना है, जीरो। ए कितना है, तीन, बी है जीरो, सी है माइनस सिक्स। यहाँ ए है तीन, बी जीरो, सी जीरो। लेकिन यहाँ तो अगर देखा जाए तो ए ही जीरो हो गया और ए जीरो कभी भी हो नहीं सकता। अगर हो जाएगा तो वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बचेगी नहीं। तो बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, a x square plus b x plus c, but c कभी भी जीरो नहीं आ सकता। Got it? Okay. अच्छा जी, तो अब यहां पे आ गया कि जो हमारी डिग्री है वो टू है, तो इसके नंबर ऑफ जीरोस कह सकते हो। इक्वेशन में हम ज्यादातर क्या कहते हैं, रूट्स। तो नंबर ऑफ रूट्स कितने होने वाले हैं बेटा, दो। याद है एक अल्फा था एक बीटा था, यहाँ हम अल्फा बीटा नहीं करते, नंबर ऑफ जीरोस क्या है बेटा, दो है। अब methods to find zeros, methods to find zeros या रूट्स कह लो, एक ही बात है, ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो टोटल ओवरऑल देखा जाए तो तीन मेथड्स होते हैं। पहला जो सबको आता है विच इज फैक्टराइजेशन। तीन बाणों के बारे में मैंने बात की थी, कॉमन ले लेना, splitting the middle term, identity. Polynomial chapter नहीं देखा तो एल वन जाकर देख लो। फैक्टराइजेशन जो ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, थोड़ा सा आज भी पढ़ेंगे लेकिन इतना डीप नहीं पढ़ेंगे क्योंकि पॉलिनोमियल में पढ़ चुके हैं। फैक्टराइजेशन जो मेजर आपको पढ़ना है वो है बेटा quadratic formula method. Quadratic formula method, this is the most important topic जो इस साल आपको एकदम नया सीखना है। फिर एक और मेथड हुआ करता था, यस हुआ करता था, जिसका नाम है बेटा कंप्लीटिंग द स्क्वायर्स। क्या है बेटा? कंप्लीटिंग द स्क्वायर्स। ये अब आपका आउट ऑफ सिलेबस हो चुका है। फुर्सत मिलेगी तो जरूर कराऊंगा, मतलब जब आपका सिलेबस खत्म हो जाएगा तो आपको जरूर बताएंगे, क्योंकि ट्वेल्थ में सीधा इसका इस्तेमाल है, सीधा इस्तेमाल ट्वेल्थ में, और इलेवेंथ क्लास में सिर्फ एक या दो क्वेश्चन के अंदर है। तो ये हमारा आउट ऑफ सिलेबस है, हमें एक्चुअल में ये दो सीखने हैं, और इनमें से भी आप एक ऑलरेडी सीख चुके हो, वो है फैक्टराइजेशन। आज हम सीखने वाले हैं क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड।
ठीक है जी, शुरू करें। आगे बढ़ने से पहले इसके ऊपर एक आध क्वेश्चन कर लेते हैं। Check whether the following are quadratic equation. MCQ में पूछा जाता है कि क्या ये Quadratic इक्वेशन है। देखो, जब पहले इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में करने की कोशिश करेंगे, अगर ये स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है तो यस, अदरवाइज नो। ओके, तो क्या है बेटा, x प्लस वन का whole square, x square plus one square plus two x, ये आया two x minus six, two x से टू एक्स कट गया, x square equals to minus seven, x square plus seven equals to zero. क्या ये क्वाड्रेटिक है? यस, ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है क्योंकि इसके अंदर एक्स स्क्वायर है, ठीक है ना। क्या ये एक क्वाड्रेटिक है? ऐसे नहीं बता सकते, सॉल्व करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करेंगे, क्या आया भैया, x square plus x minus two x minus two, x square plus three x minus x minus three, x square से एक्स स्क्वायर कट गया, ये आया भैया टू एक्स माइनस थ्री, इधर आया minus three x minus one, तो three x minus one equals to zero. क्या ये क्वाड्रेटिक है? आंसर इज नो, ये क्वाड्रेटिक नहीं है। बात समझ में आ गई? तो क्या क्वाड्रेटिक है और क्या क्वाड्रेटिक नहीं है, क्लियर हो गया बेटा? ठीक है जी। तो एक पार्ट आपके लिए होमवर्क, हाँ जी, ये आपके लिए होमवर्क है। कमेंट सेक्शन में बताओ फटाफट कि ये क्वाड्रेटिक है या नहीं है, और आपका क्या रिजल्ट आया ये भी बताना। सिर्फ येस और नो से काम नहीं चलेगा, आपको रिजल्ट बताना पड़ेगा कि आंसर क्या आया और वो क्वाड्रेटिक क्यों नहीं है। ठीक है जी, या है तो क्यों है। ओके डन। अब चलेंगे बेटा मेन मुद्दे पर आते हैं, वो है फैक्टराइजेशन। एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन के दो रूट्स होते हैं, उन दो रूट्स को निकालने के लिए दो मेथड्स हैं। पहला है फैक्टराइजेशन और दूसरा है क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड। अगर हम फैक्टराइजेशन पर आए, वो एक्चुअल में क्या है बेटा, स्प्लिटिंग द मिडल टर्म ही है, स्प्लिटिंग द मिडल टर्म। लेकिन सिर्फ स्प्लिटिंग द मिडल टर्म कहना ये बात गलत हो जाएगी। इसके अंदर कॉमन ले लेना, कभी बिना स्प्लिटिंग के कॉमन लेकर भी काम हो जाता है, और कभी-कभी आइडेंटिटीज भी लग जाती हैं, ठीक है ना, जो हमने नाइन्थ में ही पढ़ी थी। तो मेरी एडवाइस है इस लेक्चर को देखने के लिए, इस लेक्चर को मतलब इस चीज़ को कंफर्म करने के लिए आप पॉलिनोमियल चैप्टर का एल वन एंड टू देख लें, चीज़ें एकदम क्लियर हो जाएंगी। एल वन से ही क्लियर हो जाएंगी वैसे तो, ठीक है जी। लेकिन फिर भी आज हम कुछ क्वेश्चन लाए हैं, मैं फिर कहूँगा ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, क्योंकि मेन मेरा मुद्दा है क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड समझाना। कह रहे इसको आपने फैक्टराइज करना है और रूट्स बताने हैं। Find the roots of the following quadratic equation by factorization. तो स्प्लिटिंग द मिडल टर्म आती होगी, यहाँ पर कुछ नहीं है तो वन है, वन इंटू टेन क्या हो यहाँ टेन, टेन के फैक्टर लिख लो, कैसे कैसे टेन मिल जाएगा, इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है टेन मिलने का।
इन्हीं में से एक आंसर छुपा है। अब माइनस करने पर क्या आना चाहिए, थ्री। इन दोनों में से ऐसा कौन सा फैक्टर है जिसको माइनस करने पर तीन आ रहा है? बट ऑब्वियसली बात है बेटा ये वाला फैक्टर है, तो यहाँ पर आ गया एक्स स्क्वायर माइनस थ्री चाहिए, तो छोटे में से बड़े वाले को क्या कर दो, माइनस। अब आपका माइनस थ्री आ गया, तो आपने थ्री को तोड़ दिया टू और फाइव में। गॉट इट, हो गया फैक्टर। अब इन दोनों में से कॉमन, इसी को बिल्कुल डिटेल्ड वर्जन में मैंने पॉलिनोमियल चैप्टर में समझा रखा है बच्चों, ठीक है जी। तो एक फैक्टर x प्लस टू, ये दोनों सेम आने चाहिए, एक x माइनस फाइव। रही बात फैक्टराइजेशन की, तो आपने एट्थ में भी सीखा, नाइन्थ में भी सीखा और टेंथ में पॉलिनोमियल में भी सीखा, तो तीन चार बार सीख चुके हो आप लोग। अब यहाँ पर दोनों को इक्वल्स टू जीरो पुट कर देंगे, x प्लस टू को इक्वल्स टू जीरो या x माइनस फाइव को इक्वल्स टू जीरो। एक्स की वैल्यू क्या आ गई भैया, माइनस टू, एक्स की वैल्यू क्या आ गई भैया, फाइव। कोई वेरिफिकेशन नहीं है, जैसे पॉलिनोमियल चैप्टर में थी कि अल्फा बीटा की वेरिफिकेशन है, कुछ नहीं है, ना बोला है ना करनी है, बोलेगा भी नहीं आपको। गॉट इट, क्लियर है? एक और देख लो, बच्चों को रूट से लगता है डर, तो मैं रूट ही ले आया। अंडर रूट टू और five root two, under root two और फाइव रूट टू को मल्टीप्लाई कर लो, आंसर क्या आया, टेन। फिर फैक्टर कर लिए, टेन वन ज़ा टेन, फाइव टू ज़ा टेन, मल्टीप्लाई करने पर ये टेन आना चाहिए और प्लस करने पर आना चाहिए सेवन। फिर से वही सेम फैक्टर बन गया बेटा, तो फाइव सेवन को क्या लिख सकते हैं बेटा, two x plus five x. इन दोनों में से कॉमन ले लो, क्या आया बेटा, under root two x common आया। अब बच्चे कहते हैं सर टू से अंडर रूट कॉमन कैसा आ गया? देखो टू बना कैसे होगा, root two into root two करके ही बना होगा। तो यहाँ से एक्स बचा और यहाँ से बचा बेटा रूट टू, और यहाँ से आया फाइव कॉमन, ये आया बेटा एक फैक्टर ये आ गया बेटा। गॉट इट, इजी है ना यार, ये दोनों सेम है और ये दोनों भी आ गए। तो एक फैक्टर आया x की वैल्यू माइनस रूट टू और यहाँ पे आ गई minus five by root two. Rationalise करना चाहो कर सकते हो। तो दिस इज फैक्टराइजेशन। ये कौन सा मेथड हुआ बेटा, फैक्टराइजेशन। बहुत ही सिंपल है, कोई इशू नहीं है। आप इसकी अब पहली एक्सरसाइज के दो चार क्वेश्चन कर सकते हो। वर्ड प्रॉब्लम अभी छोड़ देना, वर्ड प्रॉब्लम छोड़ देना, जो भी क्वेश्चन आपको दिख रहा है आप फैक्टराइजेशन से कर सकते हो। लेकिन कई ढीठ क्वेश्चन होते हैं जो फैक्टराइजेशन से चाहकर भी नहीं हो सकते, कहीं तो हो ही नहीं सकते। मैं आपको बताता हूँ, जैसे हमारा अगला मेथड आता है क्वाड्रेटिक फॉर्मूला मेथड। अब एक बात समझो, क्या है भैया क्वाड्रेटिक फॉर्मूला मेथड जो है हमारा, उसको मैं आपको समझाता हूँ।
अगला मेथड आता है बेटा हमारा क्वाड्रेटिक फॉर्मूला मेथड, ठीक है जी। तो फैक्टराइजेशन की प्रैक्टिस आप लोग कर लेंगे। क्वाड्रेटिक फॉर्मूला मेथड में नो ब्रेनर है। देखो मैंने भी आपको बोला कि ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होंगे जिसके एक भी रूट नहीं निकल सकता, मतलब वो फैक्टरेबल ही नहीं है। फैक्टरेबल छोड़ो, उसका x की वैल्यू है ही नहीं। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। मान लो एक क्वेश्चन है x square plus one equals to zero. आप मुझे x की कोई भी एक रियल वैल्यू ऐसी बता दो जो यहां पुट करने पर L H S R H S बराबर आ जाए, यानी जीरो आ जाए। इस धरती पर x की ऐसी कोई रियल वैल्यू नहीं है जो यहां पर पुट करने पर जीरो दे दे। अगर है तो एक लाख कैश इनाम ले लो। और बताओ, है ही नहीं कोई वैल्यू। तो ऐसे अगर क्वेश्चन हमारे सामने आ जाएंगे तो हम इसको फैक्टराइज कैसे करेंगे, तो फैक्टरेबल ही नहीं है। तो वहां पर अच्छा, और कई बच्चों को मैंने देखा है पढ़ाते हुए कि क्वाड्रेटिक, अ, जब वो, अ, पॉलिनोमियल या इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म में कहीं ना कहीं दिक्कत आती है, फैक्टर नहीं सोच पाते, अंडर रूट के क्वेश्चन में कॉमन ले लेने के क-, अ, जब चक्कर होता है तो वहाँ कहीं ना कहीं उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर ये नो ब्रेनर है, यानी आपको कोई ब्रेन नहीं लगाना, एक फॉर्मूला लगाना है। फॉर्मूला क्या लगाना है? सबसे पहले स्टेप वन है डी निकालना। डी है discriminant, discriminant d is equals to b square minus four A C, b square minus four A C. D की फुल फॉर्म होती है डिस्क्रिमिनेंट, फॉर्मूला होता है b square, b square minus four A C, ठीक है जी। अब देखो कोई ब्रेन नहीं लगाया। अब यहां पर आता है बेटा nature of roots, nature of roots समझना। कहते हैं कि अगर d जीरो से बड़ा आया तो हमारे आंसर रियल और डिस्टिंक्ट रूट आएंगे। डिस्टिंक्ट मतलब x की दो वैल्यूज आएंगी और दोनों की दोनों अलग होंगी। कैसे? जैसे यहाँ x की दो वैल्यू आई हैं, दोनों रियल हैं और दोनों के दोनों अलग हैं, इसको बोलते हैं real and distinct, real and distinct. बात समझ में आ गई? दूसरा कहता है कि अगर d की वैल्यू जीरो आ गई तो रियल एंड इक्वल, दो आंसर आएंगे लेकिन दोनों के दोनों क्या होंगे बेटा, सेम होंगे। रियल एंड इक्वल रूट्स, दोनों के दोनों क्या होंगे बेटा, एकदम सेम होंगे। और रही बात तीसरी, वो आती है if d is less than zero, यानी नेगेटिव आ जाता है d, तो वो क्या होता है, नो रियल रूट्स, यानी धरती पर उसके <laughs> कोई भी रूट्स प्रेजेंट है ही नहीं।
समझे? कोई भी रूट प्रेजेंट है ही नहीं। अब मेरी बात ध्यान समझो, तो यहाँ पर तो आप आगे सॉल्व नहीं कर पाओगे, लेकिन अगर ये दोनों रूट्स आते हैं आपके, अगर d जीरो से बड़ा आता है और d जीरो के बराबर आता है तो x की वैल्यू कैसे निकलेगी, यानी रूट्स कैसे निकलेंगे। तो इसके बाद फॉर्मूला लगता है x का, कोई ब्रेन नहीं है बेटा, सीधा formula minus b plus minus, क्योंकि दो आंसर होते हैं, अभी बताऊंगा कैसे निकालना है, अंडर रूट डी अपॉन में two a, minus b plus minus under root d upon में टू ए। बात समझ में आ गई? तो ये आया a x square plus b x plus c equals to zero. D सबसे पहले निकलेगा क्वाड्रेटिक फॉर्मूले में, d stand for discriminant, b square minus four a c. अगर वो जीरो से बड़ा आता है तो समझ लेना दो आंसर हैं, अलग अलग आएंगे, इस फॉर्मूले से निकल जाएंगे। अगर डी जीरो के बराबर है तो समझ लेना दो आंसर आएंगे, लेकिन दोनों के दोनों सेम आएंगे और इस फॉर्मूले से निकल जाएंगे। और अगर डी नेगेटिव आता है, अगर डी हमारा नेगेटिव आता है तो समझ लेना कि कोई आंसर प्रेजेंट है ही नहीं, कोई फॉर्मूला ही नहीं है इसको करने का। रियल वर्ल्ड में तो नहीं है, इमेजिनरी वर्ल्ड में शायद हो जाएगा, यानी कॉम्प्लेक्स नंबर चैप्टर आएगा इलेवंथ क्लास में, वहां पढ़ेंगे। बात समझ आ गई? क्लियर है? क्वेश्चन करें, आओ। कोई ब्रेन नहीं लगाना, सिर्फ फॉर्मूला लगाना है। ये क्वेश्चन है, ए क्या है बेटा हमारा टू, बी है माइनस थ्री, डी निकालेंगे, b square minus four a c, ये आया नाइन, और ये कितना आया बेटा ध्यान से देखो, ये आया फोर्टी। तो डी की वैल्यू क्या आ गई बेटा माइनस थर्टी वन, तो नो रियल रूट्स। आप इसको प्रेजेंट कर ही नहीं सकते, सॉल्व कर ही नहीं सकते हो, छोड़ दो इसको यहीं पर ही। ठीक है जी, ऐसे ही हुआ ना, b square minus four a c minus thirty one आ गया, माइनस में आ गया, सिंस डी जो है वो जीरो से क्या है, छोटा है, तो no real roots. Find the nature of the roots, अगर रियल होंगे तो उसको फाइंड करो, यहाँ तो रियल है ही नहीं। यहाँ पर देखते हैं, देखो अंडर रूट आ गया, परेशानी थी, स्प्लिटिंग कैसे होगी, तो सारी परेशानी की जड़ हट गई। अब आप डी का फॉर्मूला लगाओ, मैं तो कह रहा हूँ आने वाले हर एक क्वेश्चन में डी लगा दो, क्योंकि कोई ब्रेन नहीं लगाना। ए क्या है भैया हमारा थ्री, बी क्या है माइनस फोर रूट थ्री, और सी क्या है बेटा हमारा फोर। तो डी क्या है भैया हमारा b square minus four a c, b square minus four a c, ये कितना हो गया बेटा हमारा फोर्टी एट, और ये भी कितना हो गया हमारा फोर्टी एट। तो डी की वैल्यू क्या आ गई बच्चों, जीरो आ गई, जीरो आ गई, तो यानी इसका मतलब है real and equal roots, and equal roots. ठीक है जी, यानी हम एक्स का फॉर्मूला लगा सकते हैं। एक्स का फॉर्मूला क्या है, minus b plus minus under root d upon में two a, minus b, minus b plus minus under root d, under root तो जीरो हो गया, अपॉन में टू, ए कितना है बेटा हमारा थ्री है। ठीक है जी, दो आंसर आएंगे, चेक करेंगे। Four root three plus minus zero upon में सिक्स, दो answer, four root three plus zero by six, four root three minus zero by six, cut जाएगा। ये आंसर आया two root three by three और ये भी आया two root three by three. तो यानी दोनों सेम आंसर आएंगे, मैंने आपको बताया था दोनों आंसर क्या आएंगे, सेम आएंगे ऑटोमेटिकली, कोई ब्रेन नहीं लगाया, सिर्फ कैलकुलेशन की और काम हो गया। तो क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड एक रामबाण इलाज है। कई बच्चे सोचते हैं सर ये फॉर्मूला आया कहाँ से, बेटा ये फॉर्मूला कंप्लीटिंग द स्क्वायर की मदद से आया था। अब उसके अगर वो होता तो मैं आपको पूरा डिराइव करके भी बताता, ठीक है ना। अब यहाँ देखो, इसको आप करना शुरू करो पॉज करके फटाफट से, मेरे से पहले आंसर निकाल दो भैया इसका। ये आया डी क्या है देखो, b square minus four a c minus six का स्क्वायर फोर ए सी, ये आया थर्टी सिक्स। ये कितना आया बेटा ध्यान से देखो, ये आया, अ, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, तो डी की वैल्यू यहाँ पर आ गई बेटा हमारी ट्वेल्व, क्या आ गई ट्वेल्व। ठीक है जी, अब ध्यान समझना, एक बात बताता हूँ। अब डी जीरो से बड़ा आ गया तो ये आ गया रियल एंड डिस्टिंक्ट, दो आंसर अलग अलग आएंगे। चलो एक बात आपको मैं कहता हूँ, इसके फैक्टर सोचना, अगर आप स्प्लिटिंग द मिडल टर्म से सोचते तो मल्टीप्लाई करने पर सिक्स आना चाहिए, फैक्टर सोचे सिक्स वन ज़ा थ्री टू ज़ा, और प्लस करने पर भी सिक्स आना चाहिए। सोचो फैक्टर, सोचो, है ही नहीं ना, मतलब नॉर्मल तरीके से तो नहीं निकाल पा रहे हम, मुझे भी बहुत समय लग जाएगा और शायद कई बच्चे तो, मोस्टली बच्चे तो निकाल भी ना पाए। तो यहाँ पर क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड काम करता है। तो स्प्लिटिंग द मिडल टर्म ठीक है, आसान क्वेश्चनों के लिए ठीक है, जहाँ आपको पता है स्प्लिटिंग हो रहा है तो स्प्लिट कर दिया करो। लेकिन जहाँ लगता है यार मुझे या तो स्प्लिटिंग मुझे नहीं आ रही या मुझे लग रहा है कि इसकी मिल नहीं रही, तो आंख बंद करके क्वाड्रेटिक फार्मूला लगाया करो। और ऐसा पेपर में कभी कहता नहीं है कि किस फॉर्मूले से करना है, ठीक है ना। Minus b plus minus under root d upon में two a, minus b six under root d twelve upon में टू ए, तो six plus minus two root three by four. तो दो आंसर आएंगे बेटा, six plus two root three by four. अब देखो ऐसे फैक्टर कहाँ ही ढूंढ पाते हैं हम orally, six minus two root three by four कितना मुश्किल हो जाता है हमारे लिए। तो यहाँ पर क्वाड्रेटिक फॉर्मूला काम करेगा। तो आने वाली वर्ड प्रॉब्लम्स में हम क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगाएंगे। आपके सामने जो भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिखाई दे रही है वहाँ पे क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगाओ और आंसर जितनी प्रैक्टिस कर लो अगली क्लास से पहले उतना बढ़िया है।
फिर एक क्वेश्चन और आता है जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसकी और अच्छी वैरायटी है, मैं लेकर आऊँगा अभी तो बहुत बेसिक है, बहुत अच्छा लेवल का क्वेश्चन आता है। कहते हैं के की वैल्यू फाइंड करो अगर इसके इक्वल रूट्स गिवन है, टू इक्वल रूट्स हैं, तो इसके इक्वल रूट्स गिवन है, है ही इक्वल, तो अगर इक्वल रूट्स होंगे तो हमारा d क्या होगा बेटा, जीरो होगा कि नहीं होगा? यानी b square minus four A C क्या हो जाएगा, zero. B square minus four A C क्या हो जाएगा बेटा, zero. K square is equals to कितना आया, ट्वेंटी फोर। के की वैल्यू आ गई plus minus under root twenty four, under root twenty four. बात समझ में आ गई? यानी टू रूट सिक्स, इसको क्या लिख सकते हो आप, two root six. Got it? Plus minus दोनों आ सकते हैं, स्क्वायर वहां जाके प्लस माइनस लगाता है ना। ऐसे ये है, पहले तो स्टैंडर्ड फॉर्म में कर लो, k x square minus two k x plus six equals to zero. तो इक्वल रूट्स बोल रखे हैं बेटा यहाँ पर भी, समझे? जब भी इक्वल रूट्स बोलेगा तो डी क्या रख दो, जीरो। तो बी स्क्वायर ये ना b minus four a c, तो four k square minus twenty four k equals to zero. अब यहाँ पर फैक्टर करने पड़ेंगे, क्या आया, फोर के कॉमन ले लिया, यहाँ पर आया बेटा k minus six equals to zero, तो या तो फोर के जीरो होगा या के माइनस सिक्स जीरो होगा। के की वैल्यू शून्य और के की वैल्यू सिक्स। अब ध्यान देखो, के की वैल्यू शून्य हो सकती है, अगर के की वैल्यू शून्य डाल दिए तो छः इज इक्वल्स टू जीरो आ जाएगा, विच इज नॉट पॉसिबल। तो देयरफॉर के की वैल्यू एक ही आएगी, वो है बेटा छः। Got it? क्या सीखा आज? फैक्टराइजेशन ऑलरेडी पढ़ रखा है, नहीं आता पॉलिनोमियल चैप्टर पढ़ लो। दूसरा जो हमने आगे, हम लोगों ने आज पढ़ा हुआ है क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड, जिसकी आज आपको सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है। ये के वाले क्वेश्चन भी अभी नहीं करोगे तो चलेगा। सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस आपको किसकी करनी है बेटा? क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड की। पूरे चैप्टर में जो इक्वेशन दिखे उसकी क्वाड्रेटिक फार्मूला लगाकर आंसर निकाल दो, ठीक है जी, जो दिखे, समझ आ रही है? तो आप ए बी सी डी वाला, नंबर वाला, सब में अप्लाई हो जाएगा। आंख बंद करके क्वाड्रेटिक फार्मूला लगाओ, वो बढ़िया है। तो अगली क्लास तक आप इतना प्रिपेयर करोगे। Next class will be on word problems plus extra questions plus important questions. अगली क्लास में मजा आएगा, थोड़ी सी लंबी क्लास होगी क्योंकि ये दोनों टॉपिक आपको करने हैं। नया सीखने को बस ये मिलेगा कि, अ, इक्वेशन कैसे बनाते हैं, नए क्वेश्चन को हैंडल कैसे करते हैं, कितने कितने प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। बेस सारा आज मैंने बना दिया इस चैप्टर में, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। ठीक है बेटा, तो मिलेंगे आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care and have a nice day.